Hello everyone, मैं विश्रुजीत सिंग, आप सभी का दीई इन पर सौगत करता हूँ दोस्तों, आज किस वीडियो के अंदर में हम M.H.I.010 का यूनिट सेगिंड पढ़ने जा रहे हैं जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसंस हैं किस तरह के टॉपिक्स हैं, इन टॉपिक के बिजिस पर क्या कोशिंस बन सकते हैं और कोशिंस के एक्जाम में पुछे जाने का पैटन क्या होगा एक तरह का यह selective study है क्योंकि time कम है आपके पास और time कम होने के कारण समक्या करते हैं कि कुछ चीजों को चुन कर पढ़ते हैं कि यह चीज ज़रूरी है इसको पढ़ो और time उपना save करते हैं तो यह बहुत अच्छा method होने वाला है number gain करने का exam में कम time के अंदर में चले start करते हैं आज का video फिल unit second के मैं बात करूँ तो यहां पर हम बात करने वाले हैं उप महादीप के स्तरोधिक प्राची नगर उप महादीप यहां पर किसको कह रहे हैं तो यहां पर भारत को उप महादीप के तौर पर दिखाए जा रहा है उसकी बारे में हम यहां पर बात करेंगे तो इस unit का जो पहला chapter है chapter number 5 जिसके अंदर हम बात करते हैं पारंबिक नगरवाद का प्रीच है इस starting में नगरवाद किस परकार का था ठीक है उसका introduction किस तर हुआ early urbanization किस तर का था उसके बारे हम यहां पर बात करेंगे तो देखो जब यहां पर एक important question आता है इस chapter के अंदर में कि नगर, नगरवाद और नगरिकरन है क्या नगर, नगरवाद और नगरिकरन है क्या तो नगर मतलब होता है सहर जहां पर लोग रहते हैं जो किस तर सहर को देखते हैं? आकार के इसाफ से बड़ा होगा घनी अवादी वाला होगा, जनसंख्या जादा होगी वेवसाय होगा, अर्थ वेवस्ता होगी उसको हम सहर के तौर पे डिनोट करते हैं देली में रह रहे हैं, तो देली के इंदर में क्या है? ज़ादा अवादी है ठीके छेतर भी बड़ा है ठीके छेतर छोटा भी है तो भी ज़ादा वादी है ठीके और जनसंक्या है वेविसाय है और अर्थ वश्था है इसके खुद की एक economy है ठीके तो उसको हम नगर के तोर पर treat करते है तो यहाँ पे question यह रहता है नगर नगरवा कि स SAY नगर्य-ववस्था किस तरह की ववस्था है नगर के अंदर में जैसे दो मकान बने हुए चार मकान बने हुए ठीक है पार्क बना हुआ है अफिटल बने हुए किस तरह की ववस्था है किस तरह से चीज़ चल रहा है ठीक है तो उसको हम खहते हैंग HC नगरवाथ है तो किस तरह की ववस्ता है, नगर की ववस्ता, नगरिये ववस्ता, उसके बारे में नगरबाद के तरहें बात करते हैं, तीसरा इसमें जो पॉइंट आता है हमारा नगरी करन, ठीके, तो उसमें यह कहता है, नगर बनने की प्रकिरिया क्या है, ऐसा तो है नहीं कि रातो रात बन गया ठीक है रातो रात तो बनाने होगा सुदामा की तरह तो हुआ नहीं होगा कि कृष्ण मगवान के पास गया और चावल जो भी था लेकर और उसके बाद उन्हों ने खाया और पूरा एकदम महल बनके तयार जब वापस आया तो वो पहचाय ने ना कि कहां चला गया त बसत होगा नहीं होगा तो उसकी पूरी प्रकिरिया क्या है तो नगरी करन क्या होता है वह यहां पर इसके बारे माने बहुत बार पढ़ा होगा हडपावस्तिय दो भागू आपको पढ़ा होगा है तो पहले तो कुछ स्टार्टिंग में जब भूछ की गई तो लोगों को यह लगा जो इध्यासकार थे उनको यह लगा पुराताविक ब्याक के जो लोग ते कि हड़ा पाही बस एक पुराताविक स्थन है पर दीरे दीरे जब उसकी खुदाई होने लगी आगे जब उसको दूड़ा गया तो सिंदू घाटी पूरा मोहन जोदलो पूरा दिखता है ठीक है जिसके अंदर में बहुत बड़ा छेत्र को कवर करता है ठीक है और यह पूरा जो पस्थल था रपा सब्रेता थी यह सिंदू घाटी के किनारे बसी भी थी तो स्टार् में जैसे काली बंगन लोथल दोला वीरा इन सब जगहों पर भी उस हडापा सब्रेता के साक्षे मिलते हैं तो यहां पर नॉर्मल इसके अंदर में बात करेंगे कि हडापा सब्रेता का बस्तियां किस परकार की थी मैंने बता है दूर्ग और निचला सहर विस्तार किस परक नीचे में स्थापित था और जिसके कारण से यह लगता था कि वह मज़ूर वर्ग का निमन वर्गों के लोगों के रहने क्लिए बनाया गया होगा निचला वर्ग वाला जो इसा था जो निचला सहर था वह घनी अवादी वाला च्छेतर था जबकि ऊपर वाला ऐसा नहीं तो अब यह इसना खार किस परकार के थे यह सारी चीजह यहां पर डिफाइन कर सकते हो नगर संदशना आपको मैंने बता दिया दीवारे मंद बताई दिया कि चार्तौप से केले बंधी ठीक हे चबूतरे दीवारे किस परकार की एटों का इन्रमान किया जाता था उसके खौत बार यह हड़ापा से बिता को कुश्चन पढ़ा होगा भी तब ठीक है, कुश्चन नमबर 7 की और बढ़ते हैं कुश्चन चैप्र नमबर 7 की और यहाँ पर कहते हैं कि हडपा की अर्थ विवस्ता और विवस्ता है अब देखो हमने पढ़ लिया कि नगरवाद होता क्या है नगर बना कैसे, नगर, नगरवाद, नगरी करन हमने पूरा पढ़ लिया, समझ में आ गया अब हमने पढ़ा हडपा से बिता का संद्चना किस परकार की लोग किस तरह से रहते होंगे तो हमने वो भी समझ ली अब आता है हलपा समझ में पढ़ा की अर्थ विवस्ता और विवस्ता है अगर लोग रह रहे हैं तो काम करने के लिए कुछ ना कुछ तो कर रहे होंगे विवस्ताई तो कर रहे होंगे, बिजनेस तो होगा ना इकनौमी जो थी खृषिव ववस्था पे निर्बर थी पर वहीं पर आज के इसाब से तुनादमत जो इधियास कर रहे उन्होंने ये बोला कि इनकी क्रिशी ववस्था पे नहीं थी नहीं थी डिपेंड नहीं थी रिजन क्या था कि आज के इसाप से जो पूरा सिंदु सब्वेता है हिंदू जो हरपा सब्वेता है सिंदु गाटी के सब्वेता है वह बंजर भूमी एक तरसे रेतिली भूमी जहां पर फसल उगाना इंपॉसिबल जैसा लगता है जिसके पर इस्टार्टिंग में का जाता था कि वह उप्याओ भूमीन थी इसके कांज यहां पर क्रिश्य व्वस्था थी ठीक है पर यहां पर अगर आप इसकी अर्थव्वस्था को परीच्छे जब यहां पर दो तो यहां पर आप किस-किस चीज को पॉइंट आउट कर सकते हो गैर क्रिशी उत्पादन पर ठीक है गैर क्रिशी उत्पादन क्या जो क्रिशी के अलावा किसी और चीज का उत्पादन करते हैं सिल्प उत्पादन को यहां पर बता सकते हो कि सिल्प उत्पादन किस परकार से था वहीं पर क्रिशी उत्पादन भी तो कही न कहीं होता था क क्योंकि कई जगा पे लोतलोतल में खुदाई के साक्षे मिले हैं ठीक है अनाज के दाने मिले हैं तो अनाज के दाने हैं तो उसके खेती होती होगी ठीक है तो वो चीज़े रहती है जीवन निर्वाह का तरीका क्या था किस तर से उस जीवन निर्वाह करते थे इनके बिजिस तो दो नगरी देतात के बाता है, और नगरीसमें मतभेद होगा है, आपसी, ठीके, यहाँ पे और हमें इनके बारे में पता कैसे चलता है, तो जो सवाधान होते ते ते तो जहाँ पे सवों को दफनाया जाता था, ठीके, गाड़ा जाता था, उनके थूरू भी हमें इनके डिफ्रेंसीस का पता चलता है, नगरिये विभेद मतलब क्या हुआ, क नगर के आपस में बिभेध है ठीक है, एक उचाई पे एक नीचे पे मतलब differences है, सवाधान में भी differences देखने के लिए मिलती है, अगर जो दुर्ग सहर के आसपास में जो सवाधान मिले, उसके अंदर में कीमती जिवरात मिलते थे देखने के लिए ठीके मुंगा मुत्ती जो भी होते थे कीमती मिलते थे पर वहीं पर निचले सेर के अंदर में क्या मिलते थे हड़ी मिटी के ऐसे से चीज़े जो मतलब आम लोगों के लिए थे वो मिलते थे ठीके साथ साथ में जातिय संगोत्रिय संबंद भी देखने के लि तो इस तरह के से चीजे होती थी तो सगोत्रीय संबंद किस प्रकार से स्थापी तुझे नगर के अंदर में वह बता सकते हो ठीक है साथ साथ में समाजिक विभेद घरों का अकार अकार किस तरह से था बड़ा चोटा का रूमेन आपको स्टार्टिक में बता दिया तो यहां प्याब डिफाइन करोगे और उसके बेसिस प्याब को नंबर मिल जाते हैं ठीक है इस पूरे उनिट में से एक से दो कोशन बनने के चांसिस रहते हैं तो थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा चैप्टर नमबर नाइन की और बढ़ते हैं जिसमें हम बात करेंगे एक प्रमु जो दो का नगर वैवस्ता किस प्रकार की ते नगर की विसेस्ता क्या थी वो आप यहाँ पर डिफाइन करोगे नगर की विसेस्ता क्या बात करोगे तो दुर्गु सहर किस प्रकार का था ठीक है निचला सहर किस प्रकार का था सनानागार किस प्रकार से हुआ करते थे गलिय वीडियो अच्छी लग रही है ठीक आपके लिए वीडियो वैल्यूवल है यूस्फुल है अगर 0.1 परसेंट भी वैल्यूवल है तो प्लीज लाइक से स्सक्राइब जूरू करें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं जो भी जिनको नीड है इस वीडियो की जो एमेशाई करो कि थोड़ा सो कुछ पॉइंट्स भी दू जिससे आपको समझ में आया एकला वीडियो पोस्ट करने वाला हूं बढ़ मैं टेक करो पास